मुदी जी में domestic politics पे वापस आती हूँ, एक सवाल है electoral bonds के बारे में, राहुल गांदी जो हैं वो हर भाशन में कहते हैं और विपक्ष के निता भी कहते हैं कि इसमें धानली हुई है, आपकी पार्टी के लोग भी कहते हैं कि अगर गलती है, अगर इसमें कोई गुझाईश है इसके सुधार में तो वो कर सकते हैं, क्या ये गलत फैसला था, electoral bonds का? पहले बाता हैं, हमारे देश में लंबे अर्शे से चर्चा चली है कि चुनावों में काला धन की सब बहुत बड़ा खतरना खेल हो रहा है देश के चुनावों को काले धन से मुक्ती मिले, इसके लिए कुछ कर ना चाहित चर्चा वार्णी के दानली है चुनाव में खर्त होता ही होता है, कोई इनकार नहीं कर सकता है मेरी पार्टी भी करती है, सब पार्टिया करती है, केंडिनी भी करती है और पैसे लोगों से लेने पड़ते हैं, सब पार्टिया लेती है मैं चाहता था कि हम कुछ कोशिश करें कि इस काने धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ती मिले, टांस्टरन से कैसे आई, एक प्रामानिक पवित्र विचार्मेरिमन में था, रास्ते खोज रहे थे, एक छोटा सा रास्ता मिला, वही पुरुना है रसा, उसमें भी एक लेम नहीं किया था, पर्लामेन में डिबेट में हमने उसको सराह भी था आज जो लोग फुलर फुलर बोट हैं उन्हों सराह था पर्लामेंट डिबेट देख लीजिए हमने कैसे कैसे काम किया जैसे हजार और दो हजार के नोट खतम करती चुना में वही बड़े-बड़े मात्रा में ट्रावेलिंग करते हैं क्योंगे ये काला दधन खतम हो हमने सुप्रीम कौटे कहा था कि बीस हजार रुपिय तक को पुलर पार्टिया कैस ले सकती है मैं ने कानून बना कर नियम बना कर ये वीस हजार को डहे जार कर दिया क्यों क्योंगregand चाहता था कि एक कैस वाला कारोबार चले, फिर मैंने कहा है कि एलेक्टरल बॉंड, कि जो पार्टी अपना सिक्रसी मैंटेन करना चाहती है, होता था क्या, जैसे हम पहले बीजेपी में चेक से पैसा लेंगे इताइ किया, तो सब व्यापारी लोग हमें आकर के कहा हम चेक से दे ही नहीं सकते हैं, हम क्यों नहीं दे सकते हैं, बोले हम चेक से देंगे तो हमें लिखना पड़ेगा, हम लिखेंगे तो जो सरकार हो देखेगी कि ये विपक्ष को इतना पैसा दिया, तो हमें तो परिशान करेंगे, तो बोले हम तो पैसे देने के लिए तेयार है लेकि लिग देखातili है थन्यों एक फासन मरना तो यह सारी समय करता पता निकालते अब दें किएın ये इल्यक्टोरल बॉंड नहुते हैं तो किस विवस्था में ताकरते को धुंड़ के निकालते हैं कि पैसा कहांसा जा और कहां गया यह तो इलेक्टराल बॉन्ट की सॉइ Courtney है कि इलेक्ट्राल बॉन्ट थे तो आपको ट्रेल मिल रहा है मनी का किकीस कमपने ने दिया कैसे दिया कहा दिया अब उसमें अच्छा हुआ बुरा हुआ वह भीवात का भीशे हो सकता है इसकी परता हूँ मुझे जो चिंता है मैं ये कभी नहीं कहता हूँ निर्डे में कोई कभी नहीं होती है निर्डे तो चर्चा करें सुखते हैं सुधारते हैं इसमें भी सुधार के लिए बहुत संभावना है लेकिन आज हम पूरी तरह काले धन के तरफ देश को धकेल दिया है और इसलिए मैं कहता हूँ सब लोग पस्ताएंगे जब बात में इमानदारी से सोचेंगे सब लोग पस्ताएंगे अब देखिए इलेक्टरल बॉंड का भी विशेस ताजी कैसा जूट चल रहा है कुल देश में तीन हजार कम्पनियों ने इलेक्टरल बॉंड दी है उसमें तीन हजार में 26 कम्पनियां ऐसी है जिन पर कारिवाई दी है ये कहते हैं ने 3,000 डोनर है उसमें सिर्फ 26 और उनमें से 16 कम्पनिय ऐसी थी चापा जब लगा उस समय बॉंड खरीदा कोई जोड सकता है इसको अगर बॉंड खरीदा लोगें जोड रहे हैं उसकी विशरता ही है कि ये जो 16 कम्पनियों ने बॉंड खरीदा उसमें 37 पैसा एमाउंट BJP को डोनेशन में बिली 37 63 परसेंट BJP के विरोधी पार्टियों तो मिली है अगर पूरे जोड़े जाएं तो मैं ये 16 कम्पनियों जिसका ED, CBI कोई ने कोई उस समय एकसेंट भी हुआ और बॉंड भी निकला 37 परसेंट एमाउंट BJP नेए 63 उपोजिशन को क्या ED रेड करे और उपोजिशन को डोनेशन देने का कारकमबर करे क्या BJP यसा करेगी इसका मतलब की 63 परसेंट पैसा विपक्ष के पास जाए और आप आरो फंपल लगाएं लेकिन उनको गोल मोल बोलना है और भाग जाना है If you like this video then like, share and subscribe to ATNOW झाल